Welcome to long term shares. आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं, देखिए यहाँ पे लाल बटन है सब्सक्राइब का दबा दीजिए और बेल आइकन में प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन नए वीडियोस की मिलती रहे। आइए आगे बढ़ते हैं। आज की जो इंडस्ट्री है, जिस स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसका नाम है Excel Industries Limited. Excel Industries chemical से रिलेटेड देखिए सेक्टर है केमिकल्स का। और 5 अप्रैल 4 बजे जो इसकी क्लोजिंग थी अब 2019 को ग्यारह सौ चौहत्तर रुपये पचपन पैसे पे, और 52 वीक लो था 922 का और हाई बनाया था 1922 रुपये का। तो 19 अभी आप हाई से तो काफ़ी नीचे है, तो अपने लो के आसपास ही ट्रेड कर रहा है। नौ सौ बाईस से अभी ग्यारह सौ इकहत्तर इसका भाव चल रहा है एनएससी में। और देखिए यहाँ पे मार्केट कैप है चौदह सौ सतहत्तर करोड़ की, ईपीएस और पी हम देख लेंगे आगे। बुक वैल्यू है फोर ट्वेंटी थ्री की, प्राइस टू बुक है टू पॉइंट सेवन सेवन की, इंडस्ट्री पी है फोर्टी फोर की और डिलीवरेबल है फिफ्टी फाइव की, फिफ्टी फाइव परसेंट की, और फेस वैल्यू अभी पाँच की है। और यहाँ पे हम कर्जा देखेंगे बैलेंस शीट पे, देखिए स्टैंडर्ड कंसोलिडेटेड, अच्छा स्टैंडर्ड स्टैंड अलोन के ही रिजल्ट्स हैं। और टोटल डेट है इनके पास साढ़े सात करोड़ का, मतलब सात करोड़ पचास लाख का, तो कर्जा तो बहुत ही मामूली सा है, ना के बराबर ही है। और ये देखिए यहाँ पे जो नेट सेल्स थी, हम क्वार्टर की बता देते हैं लास्ट के, सितंबर 18 में 207 करोड़ की जो नेट सेल्स थी वो दिसंबर 18 में 217 की हो गई, मतलब इंक्रीज़ है, बढ़ी हुई है, प्लस में है। और नेट प्रॉफिट भी, नेट प्रॉफिट में थोड़ी सी डाउन साइड है, क्योंकि दो सितंबर 18 में जो 43 करोड़ की थी, दिसंबर 18 के रिजल्ट्स में 40 करोड़ की रह गई है। तो इन चारों में अगर कंपेयर करें, अगर हम चारों क्वार्टर के, तो यहाँ पे 34 करोड़ का नेट प्रॉफिट था मार्च 18 में, जून 18 में 38 करोड़ का था और सितंबर 18 में 43 करोड़ 12 लाख का था और दिसंबर 18 में 40। तो यहाँ से यहाँ पे थोड़ा 3 करोड़ की डाउन साइड है। बाकी नेट सेल्स में कंटिन्यूअस ग्रोथ है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी देखिए यहाँ पे हाँ कंटिन्यूअस ग्रोथ है, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट में दिसंबर 18 में भी यहाँ पे भी थोड़ी डाउन साइड है। आइए हम डिटेल्स में थोड़ा जानने की कोशिश करेंगे। एवरेज क्वालिटी कंपनी है और सेल्स ग्रोथ है 14.96% की, ईबीआईटी ग्रोथ है 67.38% की। अभी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे ये खड़ा है। तो अगर यहाँ पे आज का जो भाव है ग्यारह सौ चौहत्तर रुपये और 470 टू 1797 तक ये अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे रहेगा, उसके बाद फेयर पे जाएगा। तो नो डाउट अभी जो आर ओ सी है इसका 38.90 का और आर ओ ई है इसका 30.332% का, तो ये अच्छा है, अच्छा दिख रहा है।
Financial trend is very positive और स्कोर है बाईस का। आइए रिटर्न देख लेते हैं। तो रिटर्न में देखिए यहाँ पे गजब के रिटर्न दिए हैं। दस सालों में इसने चार हज़ार दो सौ छब्बीस परसेंट का रिटर्न दिया है। केमिकल की कंपनी और स्मॉल कैप और माइक्रो कैप कंपनी है। देखिए ग्रोथ कौन सी कंपनियाँ ज़्यादातर करती हैं मैं आपको बता दूँ। मेरा जो जो ऑब्जर्वेशन रहा है इन कंपनियों में, तो लार्ज कैप तो ऑलरेडी इतनी बड़ी हो जाती हैं तो वो एक दिग्गज कंपनियां हो जाती हैं, मार्केट कैप उनका अच्छा खासा होता है और वो धीरे-धीरे कुछ कंपनियां ग्रोथ करती रहती हैं और रिटर्न देती रहती हैं। लेकिन माइक्रो कैप और स्मॉल कैप में इतनी पोटेंशियल होती है, क्योंकि छोटी कंपनियां क्या होती हैं, वो चाहती हैं कि हम ग्रोथ करें, ग्रोथ करें और एक्सपेंशन करें अपना, तो उनमें ज़बरदस्त भागने की तेज़ी और क्षमता होती है। तो इस हिसाब से देखिए स्मॉल कैप कंपनी है और दस सालों में इसने अगर आपने एक लाख रुपए डाले होते तो आपका बयालीस लाख छब्बीस हज़ार और आपके एक लाख तैंतालीस लाख करीब रुपए हो गए होते। अगर पाँच सालों में आपने एक लाख लगाया होता तो आपके सोलह लाख अड़तीस हज़ार हो गए होते। चार सालों में देखिए इसने तीन सौ छः परसेंट का रिटर्न दिया, तीन सालों में तीन सौ साठ परसेंट का रिटर्न दिया, दो सालों में दो सौ दो परसेंट का रिटर्न दिया है। एक साल में यहाँ पे पंद्रह परसेंट का कोई बात नहीं, पंद्रह परसेंट तो आपको फिक्स डिपॉजिट में भी नहीं मिलता। तो और ईयर टिल डेट अभी जनवरी से देखिए यहाँ पे इक्कीस परसेंट के नेगेटिव में है, सिक्स और सिक्स मंथ में पंद्रह परसेंट के नेगेटिव, तीन, तीन महीने में अठारह परसेंट के नेगेटिव रिटर्न हैं और वन मंथ में दो परसेंट के, और एक वीक से यहाँ पे ढाई परसेंट के अपसाइड है, यहाँ पे रिटर्न अच्छे मिले हैं और वन डे में भी करीब करीब डेढ़ परसेंट की अपसाइड है। तो रिटर्न आपने देखे दोस्तों, केमिकल कंपनी है ज़बरदस्त। आइए इसकी वेबसाइट पे हम विजिट करेंगे, थोड़ा सा एक नज़र मार लेते हैं क्या करती है, क्या क्या प्रोडक्ट्स बनाती है, आपको थोड़ा सा उसके विस्तार पूर्वक बता देंगे। और ये देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी यहाँ पे प्रमोटर्स के पास 52 परसेंट की एक अच्छी मानी जाती है होल्डिंग और एक भी शेयर गिरवी नहीं है, ये बहुत ही अच्छी बात है। एफ I eyes ने भी यहाँ पे 22 एफ I eyes ने पैसे लगा रखे हैं और म्यूचुअल फंड्स की चार स्कीमों ने यहाँ पे पैसे लगा रखे हैं। और हाईएस्ट पब्लिक शेयर होल्डर है life insurance corporation of India, 7.66% की यहाँ पे अभी तक की एल आई सी ज़बरदस्त इनकी होल्डिंग है और इंडिविजुअल्स है तैंतीस परसेंट करीब। तो एल आई सी वालों ने दबा के पैसे कमाए, यहाँ पे आप लोग कमा रहे हैं और आप लोग को फिर ये जो भी देना होता देते होंगे जिस हिसाब से आपकी पॉलिसी होती है। चलिए अच्छी बात है, कंपनी अच्छी है, इन लोगों को विश्वास है तभी इंश्योरेंस और म्यूचुअल फंड्स की स्कीम्स ने यहाँ पे पैसा लगा रहे, एफ I S ने भी पैसे लगा रखे हैं और इंडिविजुअल्स ने भी, खुदरा ग्राहक हम आप जैसे लोगों ने भी काफ़ी अच्छी होल्डिंग बना रखी है। अब देखिए यहाँ पे डिविडेंड भी देती है। लेटेस्ट डिविडेंड इसने दिया था 2018 में बारह रुपये पचास पैसे पर शेयर के हिसाब से, जो कि बहुत ही अच्छा है। और excel industrie अपने रैंक में ग्यारहवें पोजीशन पे है। नाइनटीन उन्नीस सौ साठ से काम कर रही है, नाइनटीन सिक्सटी से, और पेस्टिसाइड्स एग्रोकेमिकल्स से रिलेटेड है, एक्सेल हाउस है इसका।
ये मैंने एक्सेल टू एक्सेल देखिए यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट्स हैं, यहाँ पे मैं ज़्यादा तो नहीं बता पाऊँ क्योंकि पढ़ने में बहुत समय चला जाएगा तो वीडियो बहुत लंबा बन जाता है। फिर भी अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं और मुझे लगता है केमिकल की ज़बरदस्त कंपनी जिस हिसाब से पिछले 10 सालों में 5 सालों में रिटर्न इसने दिए हैं, तो ऑब्वियसली केमिकल की डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है वर्ल्ड वाइड और इंडिया में भी। तो जिस हिसाब से इनके प्रोडक्ट्स हैं तो आने वाले समय में भी अच्छा रिटर्न दे सकती है क्योंकि स्मॉल कैप कंपनी है। और since it's 1941, Excel Industries Limited has been known as a pioneer in the area of crop protection chemicals for the industry as well as the farming community. Today, it has successfully leveraged its strength to emerge as a leader in a range of specialty and performance chemicals. ज़बरदस्त केमिकल देखिए, जो खेतीबाड़ी में भी केमिकल्स होते हैं, कीटनाशक होते हैं, इन्वायरमेंटल और बायोटेक, तो अलग-अलग तरीके के बहुत सारे केमिकल बनाती है। Phosphorus derivate, derivatives, phosphonates, mining chemicals, biocides, speciality in chemicals, <clears throat> sorry. Excel Industries Limited, we are Excel Industries Limited, one of the India's first domestic chemical manufacturers. We are pioneers in indigenous chemicals technology and sustainable waste management. Innovate, innovation has always been a key driving force at Excel since our inception in 1941. We have achieved hundreds of chemicals process breakthrough, steadily contributing to the enhancement of technology know-how in the nation. तो बहुत सारी डिटेल्स इन्होंने दी है किस प्रकार के केमिकल बनाते हैं, तो ज़बरदस्त कंपनी लग रही है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे हम पी देख लेते हैं, ट्वेंटी पॉइंट जीरो फाइव की पी, ई पी एस दिखा रहा है फिफ्टी सेवन पॉइंट, मतलब ई पी एस ज़बरदस्त दिख रहा है सत्तावन रुपये इकहत्तर पैसे का अर्निंग पर शेयर। और बाकी हम देख ही चुके दोस्तों, ये एक केमिकल की कंपनी रही जिसके बारे में हमने बताया और डिविडेंड भी बताया, डिविडेंड भी ज़बरदस्त देती है। लेकिन हो सकता है कुछ लोगों को लगे कि नहीं, थोड़ा सा इसका जो स्टॉक प्राइस है होता है वो महंगा लग रहा है। तो देखिए मैंने कई केमिकल्स की कंपनी बताई हुई हैं जिनमें अलग-अलग तरीके की कंपनियां हैं, जिन कुछ का प्रीमियम भी कम है, कुछ का ज़्यादा है। लेकिन कभी भी आप ये, मैं फिर से एक कहना, बात कहना चाहूँगा, जैसे मैंने अतुल इंडस्ट्री का एक केमिकल की कंपनी है उसका भी मैंने वीडियो बनाया था, तो उसका 3000 के आसपास है। एग्जैक्ट क्या भाव चल रहा है वो तो मैं आज अभी देख भी सकता हूँ, बता भी सकता हूँ, लेकिन थोड़ा सा अभी देखिए ग्यारह सौ चौहत्तर रुपये बी एस सी पे excel industries का है। तो ये मत देखिए, जिस हिसाब से कंपनी की अर्निंग है, पोटेंशियल जिस हिसाब से रिटर्न देखती है, तो प्रीमियम पे मत जाइए। कंपनी की क्वालिटी पे, मैनेजमेंट पे, उसके प्रोडक्ट्स पे कितनी नेट सेल्स है, कैसे बिकती है, कितना रिटर्न आता है, कितना कर्जा। सबसे अच्छी बात है इस इंडस्ट्री में तो जो मैंने देखा, एक तो इनके शेयर्स गिरवी नहीं है। क्या होता है जिनके शेयर्स गिरवी होते हैं धीरे धीरे वो कंपनी को खा जाती है। स्टेक प्रमोटर्स बेचते रहते बेचते रहते हैं कंपनी के एक्सपेंशन में या कंपनी के घाटे पे जा रही है तो कर्जा ले लेके। इस कंपनी पे अभी तक कर्जा नहीं, सबसे बहुत अच्छी बात है। और एक भी शेयर गिरवी नहीं है, प्रमोटर्स की होल्डिंग अच्छी है।
और इसके रिटर्न्स ज़बरदस्त हैं। तो आने वाले समय में हो सकता है कि ऐसे ही रिटर्न्स मिलें और अभी चूँकि इंडिया की ग्रोथ चल ही रही है तो मैंने कहा कि ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। तो एक इन्फॉर्मेशन मैंने दी है इस वीडियो के बारे में। अगर आप लोगों को लगता है केमिकल का आपको भी पोटेंशियल लगता है तो आप कुछ शेयर्स इसके ले सकते हैं मेरे। और बाकी कोई भी स्टॉक बेचने या खरीदने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के ज़रूर मशवरा करें। ये मेरी एक एडवाइस और एक डिस्क्लेमर है। Thank you for watching this video friends, have a nice day.